दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपका earn with rk में स्वागत है। दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम कुछ bitcoin की खबर लेंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि bitcoin ने कुछ करेक्शन लिया है, तो क्या यूएस की अपडेट आ रही है और क्या ऐसी चिंताजनक खबर आ रही है bitcoin के बारे में, उसके बारे में हम बात करेंगे। और हम बात करेंगे इसमें एक बैंक के बारे में जो वर्ल्ड की चौथे नंबर की बैंक है, वो क्या कर रही है bitcoin के साथ। और हम डॉगी कॉइन की इसमें खबर लेंगे कि डॉगी कॉइन की एलन मस्क के जो ट्वीट किया था उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा है डॉगी कॉइन के ऊपर। और हम बात करेंगे ripple की, एक बहुत ही कंसर्निंग जो है खबर आ रही है, उसके बारे में हम बात करेंगे कि क्या ripple जो है उस खबर से डाउन जा सकता है। और सबसे पहले हम लेके चलेंगे आपको bitcoin, इथेरियम और XRP के प्राइस के चार्ट के ऊपर, और हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में आगे अभी bitcoin जो है वो क्या कर सकता है, कहाँ तक जा सकता है, क्या करेक्शन ले सकता है। जैसा कि आपने देखा कि अभी मॉर्निंग में उसने करेक्शन लिया। और हम XRP की भी बात करेंगे और हम करेंगे इथेरियम की बात। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप इसको लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि बहुत मेहनत करनी पड़ती है वीडियो बनाने में। और अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबा लें, जिससे आपको हमेशा हमारी टाइमली जो है नोटिफिकेशन वीडियो का मिलता रहे और आप कोई भी वीडियो हमारा स्किप ना, ना कर पाए। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं bitcoin के चार्ट के ऊपर और आप देख सकते हैं कि यहाँ हमने एक येलो लाइन जो है ड्रॉ कर रखी है सपोर्ट के लिए। तो आपको अभी दिखा रहा हूँ मैं, ये अभी bitcoin जो चल रहा है करीबन सैंतालीस हज़ार चार सौ बहत्तर पर चल रहा है। सुबह के टाइम में कुछ bitcoin ने करेक्शन लिया था और ये थोड़ा नीचे गया था, करीबन 43,000 के आसपास ये नीचे चला गया था, लेकिन उसके बाद फिर इसने रिकवर किया और रिकवर करने के बाद अभी आ गया है 47,474 के आसपास। और आपको बताऊं कि इसका अभी जो सपोर्ट लेवल चल रहा है वो करीबन चल रहा है। तो दोस्तों ये हमने जो इन्फॉर्मेशन है सपोर्ट की, bitcoin की डंप होने की, जो हमने आपको दी थी वो टेलीग्राम में दी थी। और आप अगर हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपको टाइमली जो है इस तरीके की न्यूज़ेस जो हैं वो एट द मोमेंट आपको मिल जाती हैं। दूसरा, आपको पैसिव इनकम कमाने का बहुत मौका आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिलता है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो मैं अभी बात कर रहा हूँ bitcoin के सपोर्ट की। तो अभी जो येलो लाइन मैंने बनाई है bitcoin की, तो ये है सपोर्ट लाइन करीबन फोर्टी थ्री फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास अभी सपोर्ट चल रहा है इसका। लेकिन अगर यहाँ से ये ब्रेकआउट करता है और ऊपर की तरफ जाता है तो bitcoin जो है वो टच करता है फिफ्टी थाउजेंड के आसपास, fifty, fifty thousand one hundred के आसपास। इथेरियम का आप देख सकते हैं कि इथेरियम ने भी करेक्शन लिया था आज मॉर्निंग में और काफ़ी नीचे गया था इथेरियम। इथेरियम पहुंच गया था करीबन सोलह सौ, साढ़े सोलह सौ के आसपास। उसके बाद फिर इथेरियम ने जो है थोड़ा सा PUMP किया और PUMP करने के बाद अभी इथेरियम जो पहुंच गया है सत्रह सौ तिरसठ के आसपास। तो सत्रह सौ तिरसठ पे इस समय चल रहा है और अगर यहाँ से ब्रेकआउट करता है इथेरियम और ऊपर जाता है तो अभी भी जो इथेरियम का जो ब्रेकआउट लेवल बन रहा है वो बन रहा है दो हज़ार के आसपास। और मैं अभी लेके चलता हूँ आपको XRP की तरफ। तो XRP की न्यूज़ अगर आप देखिए तो मैंने एक लाइन येलो खींच रखी है, ये इसकी जो है, तो ये हमने जो येलो लाइन खींच रखी है ये एक सपोर्ट लाइन थी और अभी जो एक न्यूज़ आ रही है उसकी वजह से, उसकी वजह से XRP ने जो है वो करेक्शन लिया, काफ़ी अच्छा खासा करेक्शन लिया और XRP जो है वो नीचे आ गया आपको बताऊं। और अभी जो चल रहा है XRP वो चल रहा है करीबन फोर्टी पॉइंट फाइव फाइव के आसपास। लेकिन सपोर्ट लेवल की बात करूं तो अभी जो सपोर्ट लेवल इसका इमीडिएट जो बन रहा है पॉइंट फाइव टू के आसपास बन रहा है और अगर इससे भी नीचे जाता है और इसको भी तोड़ता है सपोर्ट लाइन को तो XRP जो बनता है वो बनता है पॉइंट फोर फाइव के आसपास। तो ये जो था XRP का लेवल था। और अगर XRP यहाँ से ब्रेकआउट करता है और ऊपर जाता है तो XRP का जो ब्रेकआउट लेवल और, और जो रेजिस्टेंस लेवल बन रहा है वो बन रहा है पॉइंट सेवन के आसपास। तो दोस्तों बहुत सारे लोग हमसे ये पूछ रहे थे कि आप ये कौन सा टूल यूज़ करते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि ये एलीट क्रिप्टो टूल है और हमने बिल्कुल इसको फ्री कर रखा है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट और सारी चीज़ें जो है नॉलेज जो है आप पूरी ले सकते हैं इस टूल से। तो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ अपना एक ट्विटर पर मैंने एक पोस्ट की थी। तो दोस्तों हमने, आपने देखा होगा कि जिस तरीके की बैंक की सिचुएशन चल रही है तो हमने इसको अपने सब्सक्राइबर के लिए बिल्कुल फ्री कर रखा है। आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है टूल को यूज़ कर सकते हैं। इसका नाम है एलीट क्रिप्टो टूल और इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो हैं, बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये जो है elite crypto tool trading view से टक्कर का है, बल्कि उससे ज़्यादा अच्छा है। बहुत सारे लोग इसको पैसों में देते हैं आपको सत्तर डॉलर में, अस्सी डॉलर में, सौ डॉलर में, डेढ़ सौ डॉलर में, लेकिन ये हमारी तरफ से बिल्कुल फ्री है क्योंकि अभी जिस तरीके की पोजीशन चल रही है बैन की, तो हम नहीं चाहते कि लोगों से इससे कमाएं और आपको इसमें बहुत ही अच्छा फ़ायदा हो और सीखने का मौका मिले। दोस्तों अब मैं चलता हूं एक अपने ट्वीट के ऊपर और मैंने एक ट्वीट किया है और इसमें आप देख सकते हैं मैंने दो चार्ट जो है वो आपको दिखाए हैं और इसमें दोनों चार्ट की जो सिमिलरिटी है वो एक जैसी है। एक चार्ट है 2017 का और दूसरा चार्ट जो है वो 2021 का है और सेम ही सिमिलर बन रहा है, आप देख सकते हैं उसी तरीके का।
तो ये जो है बिल्कुल सिमिलरिटी बन रही है। और अभी यहाँ जो 2017 में अगर मैं टॉप पर दिखाऊं तो ये करीबन 4000 डॉलर का दिखा रहा था और उसके बाद आपको पता है कि 19000 डॉलर तक गया था 2017 में। उसी तरीके से अगर बिटकॉइन यहाँ भी क्रॉस करता है तो आप उम्मीद लगा सकते हैं कि बिटकॉइन कहाँ जा सकता है। तो दोस्तों ये केवल एक कंपेरिजन है और आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है कि आपको क्या लगता है कि वही चीज़ जो है वो फिर से दोहराई जाएगी और वही प्रॉफिट जो है और उसी तरीके का बूम बिटकॉइन में फिर से देखने को मिलेगा, तो ये आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों अब जो खबर आ रही है वो अमेरिका की तरफ से आ रही है और जो मैंने बताया कि थोड़ी चिंताजनक है जिससे बिटकॉइन ने जो है वो थोड़ा सा करेक्शन लिया, डंप हुआ, तो उसके बारे में हम बात करूंगा। तो दोस्तों एक जो है रिस्क रिजर्वल एडवाइज़र हैं जिनका नाम है मिस्टर डैन नेथन और ये अमेरिकन गवर्नमेंट में काम करते हैं और उन्होंने बहुत बड़ी बात की है। वो ये कही है कि यू यूएस गवर्नमेंट जो है वो बिटकॉइन को अलाउ नहीं करेगी रिप्लेस करने के लिए डॉलर को, कि आप डॉलर की जगह बिटकॉइन को रिप्लेस कर दें। और उन्होंने ये बात कही थी एलन मस्क के ऊपर। आपको पता होगा कि एलन मस्क ने अभी 1.5 बिलियन डॉलर के बिटकॉइन खरीदे थे, तो उस उस खबर के ऊपर उन्होंने ये टिप्पणी की थी कि गवर्नमेंट जो है, यूएस गवर्नमेंट जो है वो अलाउ नहीं करेगी कि आप डॉलर्स को रिप्लेस करके आप बिटकॉइन में यूज़ करें। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो खबर बनी थी, जो खबर आ रही थी वो ये थी कि एलन मस्क ने एसईसी की सहमति से और उनको एक पर्चा भी दाखिल किया था और उसमें उन्होंने क्लियर कट कहा था कि हम जो है डॉलर की जगह बिटकॉइन जो है वो यूज़ कर रहे हैं अपने शीट में। दूसरी उन्होंने जो खबर की थी वो एक चिंताजनक थी, जिसके बारे में उन्होंने ये टिप्पणी की वो ये थी कि हम अपनी जो प्रोडक्ट है, जो वो गाड़ी बनाते हैं, इलेक्ट्रिक कार बनाते हैं, वो कार जो है वो हम बिटकॉइन में देने के लिए तैयार हैं। आने वाले टाइम में आप बिटकॉइन से वो कार खरीद सकते हैं। तो ये बात उस बात पर कही गई मिस्टर डैन नाथन ने, जो फाउंडर हैं रिस्क रिजर्वल एडवाइज़र के। तो ये बहुत सारी बैंकों के एडवाइज़र हैं और यूएस गवर्नमेंट में काम करते हैं कि आप किसी तरीके का अगर रिस्क होता है तो उसको किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें ये देखते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि इस खबर आने से काफ़ी पैनिक फैला था मार्केट में और जिस तरीके से मॉर्निंग में आज सुबह बिटकॉइन जो है वो करेक्शन ले गया, डंप कर गया, लोगों में बहुत चिंताजनक लोगों में बहुत चिंता आई कि क्या सर क्या हो सकता है बिटकॉइन का। और उसके बाद बिटकॉइन फिर जो है वो थोड़ा सा अच्छा संभला और उसके बाद आगे बढ़ा। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अभी केवल तीन परसेंट ही बिटकॉइन की जो टोटल क्वांटिटी है वो जो है इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन जो है वो होल्ड करके रखे हुए हैं। अभी ज़्यादा जो है नहीं है, केवल तीन परसेंट ही बिटकॉइन जो टोटल क्वांटिटी है उसका केवल तीन परसेंट ही उसको होल्ड करके रखे हुए। तो दोस्तों ये खबर जो थी वो मैंने आपको बता दी जो थोड़ी चिंताजनक थी। तो दोस्तों इस तरीके की नेगेटिव न्यूज़ से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, हम लोगों की कम्युनिटी में लोगों को पैनिक नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस तरीके के करेक्शन जो चलते रहते हैं, बिटकॉइन एक रियल करेंसी है और वो करेक्शन भी लेती है तो ये एक वही करेक्शन है, एक हेल्दी करेक्शन है और bitcoin यहाँ से फिर आगे बढ़ेगा। तो ये बिल्कुल आप एज्यूम करके चलिएगा कि bitcoin अभी रुकने वाला नहीं है, क्योंकि बहुत सारी इंस्टीट्यूशन जो हैं वो अभी मार्केट में आ रही हैं, bitcoin को सपोर्ट कर रही हैं, bitcoin को खरीदने के लिए आगे बढ़ रही हैं। दोस्तों, अगली खबर जो आ रही है वो बहुत ही बेहतरीन आ रही है और वो बेहतरीन आ रही है मॉर्गन स्टैनले के तरफ से। आपको बता दूं कि मॉर्गन स्टैनले जो है वो अमेरिका की फोर्थ नंबर की सबसे बड़ी बैंक है और उस बैंक ने डिक्लेयर किया है कि वो bitcoin को सपोर्ट करेगी। दोस्तों, उसने देखा है कि इतने सारे लोग जो इन्वेस्टर्स हैं वो bitcoin में जा रहे हैं, तो अपने इन्वेस्टर्स को सपोर्ट करने के लिए उसने ये डिसीजन लिया है कि वो भी bitcoin को सपोर्ट करेगी। मॉर्गन स्टैनले के द्वारा आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अपने फंड को। तो दोस्तों, ये खबर भी बहुत अच्छी थी और अगली खबर लेके चलता हूँ, वो है डॉगी कॉइन की। तो जैसा आपने देखा कि एलोन मस्क ने डॉगी कॉइन के बारे में जब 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 उन्होंने ट्वीट किया है, डॉगी कॉइन जो है वो बढ़ गया है। दोस्तों, अब जो कंसर्न की बात है वो ये है कि अभी एक ट्वीट आया था एलोन मस्क का और उन्होंने कहा था कि जो बड़े-बड़े होल्डर्स हैं अगर वो डॉगी कॉइन को बेचते हैं तो वो उसको सपोर्ट करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि डॉगी कॉइन का जो करीबन 22% डॉगी कॉइन जो है वो केवल एक अकाउंट होल्ड करता है और अगर मैं टोटल 50% की बात करता हूं डॉगी कॉइन की जो सप्लाई है तो 50% डॉगी कॉइन केवल 12 होल्डर्स जो हैं होल्ड करते हैं। कहने का मतलब यह है कि 12 अकाउंट ऐसे हैं जिसमें डॉगी के 50% डॉगी जो हैं वो स्टोर पड़े हुए हैं। तो दोस्तों, जब तक डॉगी बिल्कुल समान रूप से वितरित नहीं होता है, समान रूप से लोगों में नहीं जाता है, तब तक डॉगी के डंप होने की पॉसिबिलिटी बनी रहती है, क्योंकि जिन लोगों के पास इतने डॉगी हैं वो कभी भी निकाल सकते हैं मार्केट में और मार्केट को डंप कर सकते हैं। तो एलन मस्क का कहना यही है कि हम उसको सपोर्ट करते हैं कि आप अपने डॉगी कॉइन को निकालें और आप बेचें तो हमारे लिए वो एक अच्छी चीज़ होगी और ये बहुत अच्छी चीज़ होगी। तो इसके इस व्यक्तित्व के कारण जो डॉगी कॉइन है वो करीबन 23% जो है वो डॉगी कॉइन ने करेक्शन लिया और गिर गया था, आप देख रहे होंगे। दोस्तों, मैं आपको यही कहूँगा कि ये अभी जो है हेल्दी करेक्शन है और ये फोमो कॉइन है और मैं कभी आपको अभी रिकमेंड नहीं करूँगा कि डॉगी कॉइन में आप इन्वेस्ट करें। आप थोड़ा वेट करें, वॉच करें, थोड़ा स्टडी करें, उसके बाद डॉगी कॉइन में इन्वेस्ट करने के लिए आप अपना डिसीजन जो है वो ले सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं ripple के बारे में और ripple की जो खबर आ रही है वो आ रही है बहुत ही चिंताजनक और वो खबर है जो ripple के को फाउंडर हैं मिस्टर जेड मैककेलेब, उन्होंने अपने पिछले दिनों से जब से ऐसे एसईसी का लॉ सूट उनके ऊपर लगा है, उन्होंने अपने जो ripple हैं उनको बेचना शुरू कर दिया है। और दोस्तों जो अभी पॉसिबिलिटी, अभी जो खबर आ रही है वो करीबन आ रही है कि 40 मिलियन XRP उन्होंने जो है वो मार्केट में निकाल दिए हैं और लगातार वो उसको निकालते जा रहे हैं। दोस्तों अभी उनके पास जो होल्डिंग है वो करीबन है 499 मिलियन XRP की और वो अपनी जो होल्डिंग है उनको कम करते जा रहे हैं। मतलब हर दिन किसी दिन 22 मिलियन, किसी दिन 30 मिलियन, किसी दिन 40 मिलियन, इस तरीके से लगातार ही मार्केट में वो अपने XRP को निकाल रहे हैं, जिससे लोगों में चिंता की बात आ गई है कि एक को-फाउंडर जो पूर्व को-फाउंडर है ripple लैब का, वो अगर इस तरीके की कहानी कर रहा है तो आने वाले टाइम में ripple में करेक्शन आ सकती है। ये लोगों में चिंता चिंताजनक बात है। तो दोस्तों इसकी जो है वो पॉजिटिव भी इम्पैक्ट आ सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि अगर एक आदमी ही इतने ripple जो है होल्ड करता है, वो अगर निकालता है तो वो ripple जो है वो कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे और थोड़ा बहुत करेक्शन जो है वो ripple ले सकता है और उस करेक्शन में आप लोग एंटर ले सकते हैं अगर ripple करेक्शन लेता है। और आने वाले टाइम में फिर जब कम्युनिटी के पास वो ripple होगा तो एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बनेगी और एक अच्छी कम्युनिटी बनेगी और ripple जो है वो आगे एक अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकता है। दोस्तों वीडियो बंद करने से पहले एक बार आपसे फिर कहना चाहता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा लें। दूसरा, अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो आप जरूर शेयर करें लोगों के पास, जिससे हमारी कम्युनिटी जो है वो मजबूत बने। दूसरा, हमारा अगर टेलीग्राम ग्रुप आपने ज्वाइन नहीं किया है तो वो अपॉर्चुनिटी जो है अपने हाथ से मत जाने दें, क्योंकि आपको डेली पैसिव इनकम जो है उससे जनरेट हो सकती है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, तो आप उसको जरूर ही ज्वाइन कर लें। जो हम एलीट क्रिप्टो टूल जो है वो आपको फ्री दे रहे हैं, तो आप इसको रिट्वीट कर सकते हैं। रिट्वीट करने के बाद आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो अवेलेबल हो जाएगा, तो आप इसको भी ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों काफ़ी कुछ खबरें हुई अब, और अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।